Sacchidanandotsav. हे सद्गुरु, आप हैं, आप मेरे हैं, आपके कारण मेरे जीवन में चेतना है, आपके कारण मेरे जीवन में आनंद है और इस आनंद को मनाने के लिए श्रद्धावान सच्चिदानंदोत्सव मनाते हैं। तो अब हम देखते हैं कि सच्चिदानंदोत्सव हम कब मनाते हैं। हर वर्ष मार्गशीर्ष महीने के शुक्ल पक्ष के दूसरे शनिवार से श्रद्धावान अपने घर में सद्गुरु श्री अनिरुद्ध की पादुका का पूजन करके सच्चिदानंदोत्सव मनाते हैं। दो या पांच दिन तक सच्चिदानंदोत्सव स्वेच्छा से मनाते हैं। श्री प्रेम स्वरूपा तव शरणम, पुरुषार्थ रूपा तव शरणम, शरणागत त्रितापहरा sacchidananda तव शरणम। तो आह्निक के अचिंत्यदानी स्तोत्र का यह नौवां अंतरा हम नियमित रूप से पढ़ते हैं। तो इसमें लिखा है कि शरणागत त्रितापहरा sacchidananda तव शरणम, जो शरणागतों के त्रितापों का हरण करते हैं ऐसे सच्चिदानंद स्वरूप, प्रेम स्वरूप, पुरुषार्थ रूप सद्गुरु तत्व को मैं, सद्गुरु तत्व की मैं शरण में हूं। तो ये सद्गुरु तत्व जो है ये हमारे जीवन से ये इन त्रितापों का हरण करता है। तो ये त्रिताप कौन से हैं? आध्यात्मिक, आधिदैविक और आधिभौतिक। इन त्रिविध तापों का जो है विनाश सद्गुरु करते हैं, सद्गुरु तत्व करता है और सच्चिदानंद स्वरूप सद्गुरु तत्व हमारे जीवन में, हमारे जीवन को आनंद से भर देता है। तो इसलिए हमने देखा कि हम इस भाव के साथ श्रद्धावान सच्चिदानंद उत्सव मनाते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारे जीवन से इस आनंद को कौन छीन लेता है। तो हम देखते हैं कि सच्चिदानंद जो है वो तो हमारे जीवन में आनंद भरने का काम करने में तत्पर एवं समर्थ ही है, लेकिन हमें क्या करना चाहिए? तो हमें ये करना चाहिए कि हमें उनसे प्रेम करना चाहिए, उनके ऋणों का स्मरण करके कृतज्ञ रहना चाहिए और सद्गुरु के चरणों में संपूर्ण शारण्य भाव का स्वीकार करना चाहिए। अब ये देखते हैं कि हमारे जीवन में इन त्रिभावों का, इन तीन भावों का क्या महत्व है। तो देखिए, हमारे जीवन में प्रेम भाव, अम्बज्ञता भाव और शारण्य भाव, ये तीन भाव जितने अधिक बढ़ते जाएंगे उतने प्रमाण में हमारी गृहस्थी और हमारा परमार्थ ये आनंदमय बनते जाएंगे। और इसी हेतु के साथ श्रद्धावान मार्गशीर्ष के महीने में सच्चिदानंदोत्सव मनाते हैं। अब हम देखते हैं कि मार्गशीर्ष के महीने में ही सच्चिदानंदोत्सव सच्चिदानंदोत्सव क्यों मनाते हैं। तो स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमद् भगवद गीता में कहा है कि मासानाम मार्गशीर्षोहम, यानी महीनों में मैं मार्गशीर्ष महीना हूं। तो भगवान श्री कृष्ण जो पुरुषोत्तम जगत गुरु श्री कृष्ण हैं, वो स्वयं कह रहे हैं कि मासों में मैं स्वयं मार्गशीर्ष महीना ही हूं। तो ऐसे इस पुरुषोत्तम सच्चिदानंद स्वरूप मास में ही हम सच्चिदानंद उत्सव मनाते हैं।
और वैदिक जो कालगणना थी, वैदिक काल में जो मास, मासों की, महीनों की जो गणना होती थी, उसमें agrahayana, मार्गशीर्ष मास को हिंदी में अगहन कहा जाता है, agrahayana संस्कृत नाम है। उस समय में agrahayana यानी मार्गशीर्ष मास से कालगणना की शुरुआत होती थी। ये साल का पहला महीना होता था, तो ये इसका महत्व है। तो हमने जान लिया कि Sacchidanand Utsav मार्गशीर्ष महीने में क्यों मनाते हैं। अब देखते हैं मार्गशीर्ष, ये शब्द मार्ग और शीर्ष इन दो शब्दों से बना है। मार्ग यानी देवयान पंथ, देवयान पथ, और शीर्ष यानी शिखर, जो सर्वोच्च स्थान है उसे शीर्ष कहते हैं। तो देवयान मार्ग से अंतिम ध्येय तक, देवयान मार्ग पर से अपने अंतिम ध्येय तक जो प्रवास करने की इच्छा रखने वाले श्रद्धावान हैं, उनके लिए मार्गशीर्ष मास ये बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वकाल माना जाता है। और इस मार्ग पर चलकर sacchidananda के समीप जाने के प्रेम प्रवास को सुखकर बनाने के लिए श्रद्धावान इस महीने में, मार्गशीर्ष के महीने में सच्चिदानंदोत्सव मनाते हैं। अब हम देखते हैं कि ये प्रेम प्रवास जो है हमारा, ये जो है सुखकर बनने के लिए क्या करना चाहिए। तो इस मार्ग पर से जो प्रवास करते हैं, उस प्रवास में अपनी गृहस्थी और अपने परमार्थ को एक साथ सुखकर बनाने के लिए मन, प्राण और प्रज्ञा, इन तीनों स्तरों पर उचितत्व का बने रहना आवश्यक होता है, क्योंकि बिना उचितत्व के बने रहे हमारा ये प्रेम प्रवास नहीं हो सकता। तो सच्चिदानंदोत्सव में श्रद्धावान अनिरुद्ध अथर्व स्तोत्र और अनिरुद्ध अष्टोत्तर शतनामावली इनका जो पाठ करते हैं, तो इनका पाठ करके सदगुरु श्री अनिरुद्ध की पादुका का पूजन करके ये जो उचितत्व है इसे श्रद्धावान साध्य करते हैं। ये Sacchidanand Utsav जो हम मनाते हैं उसमें ये जो दो स्तोत्र हम जिनका पाठ करते हैं, तो हमारा भाव क्या रहता है, श्रद्धावानों का भाव क्या रहता है, वो अब हम देखते हैं। तो सच्चिदानंदोत्सव मनाने वाले श्रद्धावानों का भाव यही होता है कि इस पूजन में रहने वाला अथर्व स्तोत्र जो है वो हमारी चंचलता का नाश करे और हमारे देह में ये जो 108 हमारे देह में शक्ति केंद्र हैं, उन्हें ये अनिरुद्ध अष्टोत्तर शतनामावली जो है ये उसे हमें सामर्थ्य की आपूर्ति करती रहे। तो अनिरुद्ध अष्टोत्तर शतनामावली से हमारे देह के जो 108 शक्ति केंद्र हैं उन्हें सामर्थ्य की आपूर्ति होती रहे। तो ये हमने देखा। अब हम इस सच्चिदानंदोत्सव में जो श्रद्धावान हैं, इस सच्चिदानंदोत्सव में सदगुरु से क्या आशीर्वाद मांगते हैं वो अब हम देखते हैं। तो हम सदगुरु से आशीर्वाद मांगते हैं कि सदगुरु, हमारे तीनों स्तरों पर की जो अशुद्धता है, जो अपवित्रता है और जो अनुचितता है, वो सब दूर हो जाए।
दूसरी जो हम मांगते हैं बात वो ये है, हम में जो है प्रेम भाव, अम्बज्ञता भाव और शारण्य भाव ये बढ़ते रहे, तीनों भाव हमारे जीवन में बढ़ते रहे। और तीसरी बात जो हम मांगते हैं वो है हमारा मन, हमारा प्राण और हमारी प्रज्ञा, इन तीनों स्तरों को जो कष्ट पहुंचाने वाले चंचलता, अवरोध और दिशाहीनत्व, ये जो तीन असुर हैं, उन असुरों का नाश होकर तीनों स्तरों पर उचितता बनी रहे। तो ये तीन जो है आशीर्वाद हम सदगुरु से मांगते हैं। अब सदगुरु हमारे जीवन में आनंद जो है वो बनाए रखने के लिए, आनंद हमारे जीवन को आनंदमय बनाने के लिए ये कार्य कैसे करते हैं वो अब हम देखते हैं। तो हम पढ़ते हैं कि वामपादेन अचलम दक्षिणेन गतिकारकम, अर्थात बाएं चरण से अनुचित को रोकने वाले, जो हमारे मन में अनुचित विचार आते हैं, जो अनुचित इच्छाएं आती हैं, हमारे हाथों जो अनुचित कर्म होते हैं, उन सभी प्रकार की अनुचितता को रोकने वाले और दाहिने चरण से उचित को गति देने वाले, जो कल्याणकर है, जो हितकारी है, जो अच्छा है मेरे लिए, उसको गति देने वाले, उसका विकास करने वाले, इस प्रकार से जिनके चरणन्यास का वर्णन किया गया है, ऐसे सद्गुरु श्री अनिरुद्ध की पादुका का पूजन करके सद्गुरु कृपा से हमारी गृहस्थी और परमार्थ एक साथ आनंदमय बन जाए, इस श्रद्धा के साथ श्रद्धावान Sacchidanand Utsav मनाते हैं। तो हमने देखा कि Sacchidanand Utsav हम इस तरह से बड़े प्यार से, बड़े श्रद्धा से, हाँ, बड़े प्रेम से मनाते हैं। और हम जब पुनर्मिलाप पूजन करते हैं तब हम यही मानते हैं, हम यही प्रार्थना करते हैं, हे सर्वांग सुंदर, हे सर्वथा मधुर, हे सच्चिदानंद समुद्धर समुद्धर। हरिओम श्री राम अम्बज्ञ।